तो क्या हाले दोस्तों आप लोग 10 things you should know about firewall dream smartwatch भाई firewall ने अपनी dream smartwatch launch किया आप बोल सकते हैं smartwatch के रूप में एक smartphone ही launch कर दिया है और almost सभी youtubers आप देख सकते हैं भर-भर के videos बना रहे हैं smartwatch के बारे में हम लोगों ने भी बनाया हुआ है proper तरीकिसे इसकी unboxing किया हुई है testing दिखाई हुई है सारे आपको features देखने हैं अगर आपने वो वीडियो भी तक check out नहीं किया है तो यहाँ पर दिये लिंक पर आप check out करके देख सकते हैं और उस वीडियो में आप लोग के काफी comments आयों है आपको काफी confusion है smartwatch को लेकर भाई exactly यह smartwatch है कि smartphone यह exactly है क्या तो मैंने क्या किया मैंने न 10 comments बिल्कुल लगा कि हाँ यह repeated comments आ रहा है इन पे काफी चर्चा हो रही है काफी confusion है आपको लेकर तो मैंने 10 बिल्कुल आपको points बिल्कुल cover करेंगे proper तरीकी से step by step इस वीडियो में ताकि आपका जो confusion है इस smartwatch को लेकर exactly बिल्कुल picture clear हो जाए ताकि अगर आप socialist को purchase करने का आपका purchase decision और भी perfect हो जाए सबसे पहले आपका यह confusion clear करतू कि भाई यह smartwatch है कि नहीं है तो भाई smartwatch में क्या रहता है जो normal smartwatches रहती है उससे आप phone से connect करके आप Bluetooth calling कर सकते है notifications ले सकते है आपका application package आपके smartphone में रहते है लेकिन यह खुद में ही एक smartphone है तभी इसका नाम wrist phone रहा गया है आपके हातों में ही smartphone दी गई है तो यह normal smartwatch नहीं है proper तरीके से आप बोल सकते हैं smartphone है जो आपको features मिलने वाले एक smartphone में वह यहाँ आपको smartwatch में feature मिल जाएंगे तो इसको आप wrist phone बोल सकते हैं इसमें 4G का option दिया गया है 4G sim card यहाँ पर nano sim card support करती है smartwatch और साथी में wifi का option में मिल जाएगा wifi से आप connect करके इसमें आपको play store मिलने वाला है आप download कर सकते हैं जो आपको applications चाहिए और यहाँ पर काफी लोगों confusion था कि इसको normal watch की तरफ phone से connect कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं तो आप नहीं कर पाएंगे यह खुद में ही एक phone है इसमें आपको 4G sim card insert करनी पड़ेगी तब ही आप calling कर सकते हैं दूसरे phone से connect करके आप Bluetooth calling नहीं कर पाएंगे इसको आप ध्यान में रखिएगा और इसमें आपको Wi-Fi का option मिल जाएगा साथी मैं hotspot का option मिलने वाला है आप लोगों को question आये था इसमें आपको hotspot भी available मिल जाएगा आखी जो normal true wireless ear buds रहते हैं headphones रहते हैं, neckband आपको connect करना है आपे smartwatch में तो वो आप कर सकते हैं Bluetooth की settings में जाके कहने का मतलब यह है कि इसका phone से कोई लेने दाने नहीं है यह phone से connect नहीं होता है खुद इसमें आप insert करके SIM card इसको आप एक phone की तरह treat कर सकते हैं phone को आपको carry करने के जरुवत नहीं अगर आप नहीं बाहर जाते हैं इसको आप definitely लिया सकते हैं उस purpose के लिए second अगर हम बात करेंगे तो display part के हम बात करते हैं इसमें आपको 2.02 इंचिसका IPS HD display मिलने वाला है इसमें आपको AMOLED display नहीं मिलने वाला है और third में जो काफी comment से आए थे कि इसमें Android version क्या है तो इसमें आपको Fire OS मिल जाएगा Fireboard की तरफ से और यहां पर आपको Quad Core processor मिलने वाला है और उसमें आपको Android version 8.1 मिलेगा और SSH कोई brand की तरफ से information नहीं है यह upgrade को लेके अभी एक तक फिलाल तो और इसमें आपको 2GB की RAM मिलने वाली है और 16GB का आपको Stories मिल जाएगा आप Stories कर सकते हैं Music को लेके, Videos को लेके या Play Stories को लेके या प्ले स्टोरी से आप applications download कर सकते हैं और Payments को लेके मुझे काफी comments आए थे कि भाई इससे हम Payment कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे इसमें आपको built-in camera में मिल जाए तो camera नहीं दिया गया तो आप scan करके या पे payment तो नहीं कर सकते हैं लेकिन हाँ, Paytm के थुरू या अगर आप number डालते हैं फोन पे आप number डालते हैं तो उस number पे या पे UPI कर सकते हैं पेमेंट कर सकते हैं अब पाच्वी अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर games को लेके बात करते हैं अगर आप normal games खेलते हैं आप मैंने server server खेल की देखा हुआ था अगर आप normal games खेलते हैं तो उस purpose के लिए काफी अच्छा option आपको ऐसे चोई lag फिल नहीं होने वाला है आपको लगेगा कि हाँ 10-15 अपर यहाँ आप गेम खेलने के बाद थोड़ी आप अच्छी खाजी smartwatch हीट हो रही है तो यहाँ थोड़ी देखते हैं आप games खेल के उसको आप rest देते रहेंगे तो सभी आपका output मिल जाएगा gaming पार को लेकर भी कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं इसको आप बिल्कुल स्मार्टफोन की तरहीं ट्रीट कीजिए 16GB का storage दिया गया है जो जो आपको application useful लगे आप download कर सकते हैं आपे तो PDF आप read कर सकते हैं आराम से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब यह है कि आप directly read नहीं कर सकते हैं अगर आपको कोई send करता है वाटसेप पे PDF तो आप directly read नहीं कर सकते हैं आपको कोई PDF रीडर डाउनलोड करना पड़ेगा प्लेस्चोर से तब ही आप read कर पाएंगे उसको और यहां अगर हम 8 point cover करेंगे UI को लेके तो देखिए अगर आप normal इसको आप use करेंगे तो UI काफी आपको smooth मिलने वाला access करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी लेकिन जब आप applications यूज करते हैं for example यहां अगर आप overuse करेंगे zomato use करेंगे यहां गूगल maps यूज करते हैं तो अब use तो कर पाएंगे लेकर आपको लग सकता कि हाँ थोड़ा बहुत कहीं नगा यहां आपको लग सकता है यहां आप यहां थोड़ा बहुत लग रहा है कि UI को लेके अब perfectly smooth work नहीं करती है applications को अब ध्यान में रखिएगा लेकिन हां price point के हिससाब से आपको Android smartwatch दी गई है उससाब से आपकी applications चल रही है वो बिल्कुल सही initiative लिया गया यहां पर 9th point की बात करेंगे यहां पर काफी comment साथ है बैटरी पार्ट को लेकर तो भाई बैटरी इसकी मैंने विल्कुल अच्छे तरीके सी use किया smartwatch को तो आप बोल सकते हैं अगर आप इसका विल्कुल adequate तरीके सी use करते हैं थोड़ा use करेंगे थोड़ा रख देंगे आराम से आप घुमेंगे फिरेंगे थोड़ी calling करते हैं थोड़े game scale लेंगे तो जैसे आपको smart phone provide करता न एक दिन इसमें आपको 800 image की battery मिलने वाली है built-in और full charge करने में आपको approximately 1.5 घंटा लग जाएगा smartwatch को और normal तरीके से adequate तरीके से use करेंगे 20-24 घंटे एक दिनी आप बोल सकते हैं normal तरीके से आप यापे smartwatch जी थुरू battery life निकाल पाएंगे heavy usage करेंगे लगे रहेंगे बिल्कुल याप यापे smartwatch में लगी रहेंगे तो आप approximately 4-5 घंटे के आसपर battery life निकाल सकते हैं तो भाई ये सब points मुझे लगे के cover करने चीए ताकि आपका जो buying decision है smartwatch का बिल्कुल perfect हो जाए आपके जो questions है मैंने इसमें बिल्कुल proper तरीके से वीडियो में cover कर लिए आपकी क्या personal रहा है smartwatch के बारे में backup phone चाहिए तो उसको आप definitely check out कर सकते हैं मतलब हाँ अगर आपको आपको हाथों में ही सारी की सारी चीजी चीए बेना किसी दिक्कत की phone को बार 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 ना निकाला हो उस परपस के लिए एक अच्छा option है मैंने आपको सब बता दिया अपना personal रहा है भी बता दिया आपके comments को भी मैंने reply करके video की थरूप बता दिया अब आपको और भी कुछ दिक्कात है comments करने में बिलकुल पूछ सकते हैं आप बिलकुल पूछिए I will try my best to help you out with that और मैंने best possible links भी दे दिया है description में आपको product पसंद आया check और करके grab भी कर सकते हैं so this was all about the 10 things you should know about fireball dream smartwatch hope you like this one and as I told you if you're new to our channel kindly subscribe our channel hit the like button comment share as much as possible so we can make more good stuff for you all thank you for watching this one and see you in the next video thank you